नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। ठंड के दिनों में हार्ट अटैक्स के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हार्ट रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती है वो और ज़्यादा ख़राब होने लगती है। तो आज के इस एपिसोड में हम ये जानने वाले हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है और इसके बारे में सब कुछ बताने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Ashok Kumar, जो कि बिहार के सबसे जाने माने हार्ट डॉक्टर्स में से एक हैं। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आपका भी सौम्या जी।
Doctor Saheb, ठंड के दिनों में हार्ट अटैक के केसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, हार्ट पेशेंट्स की जो तकलीफ़ें हैं वो भी बहुत बढ़ जाती है, ऐसा क्यों है?
देखिए, हाँ, कुछ चीज़ें हैं जो कि टेम्परेचर के चलते चेंजेज होते हैं, तो उस चेंजेज को लेके हम लोग बात करें, जैसे कि धमनियाँ होती हैं, जो आर्टरीज जिसको हम लोग मेडिकल भाषा में बोलते हैं, वो थोड़ी नैरो हो जाती है। तो नैरो हो जाती है, सिकुड़न हो जाती है, जिसके चलते क्या होता है कि हार्ट को ज़्यादा पंप करना पड़ता है, पंप ज़्यादा करना पड़ता है फोर्सफुली, इससे क्या होता है ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। उसके बाद जब टेम्परेचर का वेरिएशंस बहुत ज़्यादा होता है तो हार्ट की गति भी तेज़ हो जाती है और कई बार ये अनियमित हो जाती है। ठंड में जो हम लोग देखते हैं अमूमन जो ब्लड होते हैं वो थोड़े गाढ़ा होते हैं, ज़्यादा गाढ़ा हो जाते हैं, तो कई बार इसके चलते हार्ट अटैक भी होता है। तो ऐसी बहुत सारी स्टडी हुई है जिससे ये क्लियर हुआ है कि अगर हज़ार पेशेंट का डाटा हम लें तो उसमें नौ से दस पेशेंट्स को हार्ट अटैक ठंड के चलते हो जाती है। तो इस तरह से ये जो चार पांच चीज़ें हैं, और केवल हार्ट अटैक ही नहीं, स्ट्रोक के भी इंसिडेंट्स देखे जाते हैं कि ठंड के दिनों में ज़्यादा होती है कंपेयर टू मतलब गर्मी के दिनों की अपेक्षा हम लोग तुलना करें तो। तो ये ज़्यादा हमें उस समय मिलता है जब टेम्परेचर 18 डिग्री से कम हो। तो क्या करना चाहिए, इसके बचाव में हमें कुछ ध्यान देने चाहिए कि हम लोग ठंड से बचें और डायरेक्ट ठंड में एक्सपोजर ना हो। एक मोटा कपड़ा पहनने से ज़्यादा अच्छा है कि आप पतले पतले लेयर वाइज कपड़ा पहने, ताकि उनके बीच में जो एयर ट्रैपिंग होती है और वो आपको आ, मतलब एक इंसुलेटर का काम करता है जो कि डायरेक्ट ठंड से बचाता है। कुछ पेशेंट्स एंजाइना के होते हैं जिनको कि ठंड में आ, सीने में दर्द, भारीपन होने लगता है। उनके लिए एहतियात है कि वो हल्का मफलर रखें, गला बांध के रखें और मास्क यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। डायरेक्ट ठंड वाली हवा जाने से भी उनको एंजाइना पेन हो सकता है।
जी। तो Doctor Saheb, ऐसी कंडीशन में लोग अपने हार्ट जो पेशेंट हैं वो अपना ध्यान बेहतर तरीके से कैसे रखें?
सबसे तो हम लोग जो एडवाइस करते हैं, हार्ट की बीमारी कई तरह की बीमारी होती है, कई तरह के पेशेंट्स होते हैं, तो इसमें जो हम लोग मुख्यतः देखते हैं हार्ट अटैक, जिसको कि मायोकार्डियल इस्कीमिया और एंजाइना बोलते हैं, उनके मरीजों के लिए अलग एहतियात है और Heart Failure वालों के लिए अलग एहतियात है। हालांकि सर्दी के दिनों में जो हम लोग देखते हैं, चाहे वो हार्ट अटैक के केसेस हों, Heart Failure के केसेस हों, या इवन आप लोग देखते होंगे कि आ, मतलब इन्फ्लुएंजा, फ्लू, सब चीज़ जो सीजनल कफ एंड कोल्ड के भी केसेस बहुत बढ़ जाते हैं। तो ये कफ एंड कोल्ड भी एक तरह से रिलेटेड होता है जो कि हार्ट की बीमारियों को बढ़ाने में मदद करता है। तो हर चीज़ से हमें बचने की ज़रूरत है।
जी। Doctor Saheb, क्या ऐसा कुछ और हैबिट्स में चेंज करने की ज़रूरत है जिससे हार्ट प्रॉब्लम्स जो है वो आपकी बढ़ेगी नहीं?
देखिए, जैसा कि हमने कहा कि ठंड से बचना है, दो चीज़ें होती हैं कि अगर टेम्परेचर वेरिएशंस बहुत ज़्यादा हो रहा है उसमें भी हार्ट की बीमारियां ज़्यादा होती हैं, और जब टेम्परेचर बहुत लो होता है तो उसमें भी हार्ट की बीमारियां ज़्यादा होती है। ऐसे भी कहा जाता है कि हार्ट अटैक के जो रिस्क होते हैं सबसे ज़्यादा Winter मंडे मॉर्निंग में होता है। ये वेस्टर्न डाटा है और हम लोग यहाँ भी वही देखते हैं। तो जब टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है तो उस समय इन्हीं सब कारणों से कि ब्लड प्रेशर बढ़ गया है, आपके हार्ट की कोगुलेबिलिटी थिकनेस बढ़ गई है, वो ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, हार्ट के चाल बढ़ गए हैं, तो ये सब मिला जुला के हार्ट अटैक कराते हैं। हमें बचना है, जब धूप निकल जाए तभी हम टहलने निकलें, और जब भी हम घर से बाहर निकलें तो प्रॉपर प्रिकॉशन लेके निकलें। जो बीमारी वाले लोग हैं, पार्टिकुलरली बुज़ुर्ग लोग जो हैं, उन लोगों को ग्लव्स पहनने चाहिए, दस्ताना हाथ में पहने, जुराब पहन के ही बाहर निकलें। और कई बार आप देखेंगे कि जो हमने बताया कि धमनियाँ सिकुड़ जाती हैं तो कई बार हाथों में दर्द होने लगता है, उंगलियां नीला पड़ने लगती हैं, तो ये सब वेसोकंस्ट्रिक्शन के चलते होता है। तो हमें एक्सट्रीमिटीज़ में ज़्यादा एक्सपोजर के चांसेस होते हैं, तो इन सबों को कवर करके निकलना है। पतला ही कपड़ा पहने, लेकिन लेयर वाइज तीन चार लेयर के कपड़े पहने जो कि ज़्यादा इंसुलेशन का काम करेगा, और बहुत एग्जॉस्टिव एक्सरसाइज ना करें। ठंड के दिनों में हल्के हल्के आप टहल सकते हैं अगर वेदर क्लियर है तो, नहीं तो घर में योगा करें या बाउंड्री के अंदर ही टहलें, डायरेक्ट एक्सपोजर से बचें।
जी। उम्मीद करती हूँ Doctor Saheb ने जो बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं अगर Doctor Saheb से आपके कोई और सवाल हैं। धन्यवाद।